Hello and welcome all to my channel soil seed and gardening. आप सबका स्वागत है आ, मेरे टेरेस गार्डन पे। अगर आपको इसी तरीके की हरियाली चाहिए तो मार्च में बहुत ही गार्डन से रिलेटेड ज़रूरी काम है जो कि कर लेने हैं। सबसे पहला काम होता है Repotting. जिन पौधों को आप पुराने हो गए हैं, जो काफ़ी टाइम से एक ही गमले में लगे हुए हैं, उन सारे पौधों की Repotting बहुत ज़रूरी होती है। अगर आप Repotting नहीं करते हैं तो पौधा अच्छे से फलता नहीं है, उसमें पत्तियाँ वगैरह नहीं आती हैं और कई बार तो पौधे के मरने के चांसेस रहते हैं। तो हमेशा जब भी Repotting करें, एक या दो साइज़ अप गमला लें। जैसे मैंने यहाँ पे एक छोटे गमले से निकाल के एक साइज़, दो साइज़ अप है ये गमला, उसमें मैंने इसको लगाया है। अभी आप देख रहे हैं इसमें कोई पत्तियाँ नहीं है। एक वीक के अंदर ही इसमें इतनी सुंदर सुंदर पत्तियाँ आने लगेंगी। तो बस Repotting ज़रूरी है ताकि पौधा अच्छे से ग्रोथ ले और पौधा बहुत अच्छे से फूल दे सके। अगर फूलों वाला है, फल हो तो फल दे सके। दूसरा काम जो हमें करना है मार्च में आ, वो है पौधों की अच्छी तरीके से सबसे पहले गुड़ाई करें। गुड़ाई जितने भी पौधे हैं, क्योंकि सर्दियाँ ख़त्म होते ही उनकी बहुत जो मिट्टी है वो बहुत कॉम्पैक्ट हो जाती है। अगर हम गुड़ाई नहीं करते हैं तो एरेशन नहीं होता है, यानी कि हवा का प्रवाह नीचे से ऊपर की तरफ नहीं होता, जिसकी वजह से जो जड़ें होती हैं वो बिल्कुल गली गली सी हो जाती हैं। तो इसके लिए गुड़ाई बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा है फर्टिलाइज़र देना एक बहुत अच्छा। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये एक, मैं हर साल जब भी कोई भी मौसम स्टार्ट होता है तो एक बार जितने भी हमारे परमानेंट प्लांट्स होते हैं, यानी कि जो साल भर लगे रहते हैं, फूलों वाले पौधे, फलों वाले पौधे, उनको मैं फर्टिलाइज़ ज़रूर करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट और कैल्शियम पाउडर को लिया है। और इसके लिए हम क्या करेंगे कि अपने गमले की मिट्टी हटाएंगे जड़ों से थोड़ा दूर, वहाँ एक गड्ढा करेंगे और उसमें गमले के हिसाब से, जैसे यहाँ पे मैंने ये मेरा अठारह बाई अठारह का ग्रो बैग है, तो लगभग दो से तीन मुट्ठी मैं यहाँ पे दे दूँगी और फिर इसको हम ढक देंगे और पानी दे देंगे। तो धीरे धीरे जो ये फर्टिलाइज़र है, यानी कि जो खाद है, वो पौधे को मिलती रहेगी और पौधा अच्छे से फूल और फल बना सकेगा। तो ये स्टेप करना भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, करना बहुत ज़रूरी है। क्यों अगर हम ये सब चीज़ें नहीं करते हैं तो दिक्कत होती है। नेक्स्ट है अपनी जितनी भी आपकी सॉइल मिक्स है उसको अच्छे से सुखा लीजिए। जो पुरानी मिट्टी है उसको अच्छे से सुखा लीजिए, क्योंकि अगर आप इसे नहीं सुखाएंगे तो पौधे में कीड़े वगैरह लगे रहते हैं। उसके नेक्स्ट में है जो मार्च में आपको काम करना है वो है प्रूनिंग, यानी कि पौधों की कटाई और छटाई। अब कटाई छटाई दो तरीके से होती है। सॉफ्ट प्रूनिंग होती है, यानी कि हल्की हल्की सी आप ऊपर ऊपर से इसकी टिप काट दें। हार्ड प्रूनिंग जैसे मोगरा, करी पत्ता, ड्रम स्टिक।
गुड़हल, इन सब में अगर आप हार्ड प्रूनिंग करेंगे तो रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा, बहुत ही अच्छे फूल निकल के आते हैं। मोगरा में आप ये करके देखिएगा तो आपको भी पता चलेगा कि कितना ही अच्छा रिज़ल्ट यहाँ पे निकलता है। उसके बाद जो अगला काम आता है कटिंग लगाना। जितनी भी हम प्रूनिंग कटिंग वगैरह करते हैं तो कटिंग हमें बहुत सारी मिल जाती हैं, इनको आप वेस्ट ना करें और ज़रूर लगाएँ। अगला काम जो हमें मार्च में ख़त्म कर लेना चाहिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वो है बीजों को बोना। बेसिकली पंद्रह मार्च तक ये ख़त्म हो जाना चाहिए, लेकिन कुछ चीज़ों के बीज हैं जो कि हम अप्रैल तक लगा सकते हैं। तो ऐसी सब्जियों के, फूलों के, फलों के बीज आप ज़रूर लगाएँ। और इसके लिए मैंने यहाँ पे जो मिट्टी यूज़ की है वो कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट को बराबर बराबर मिला के किया है। एक रील भी, एक शॉर्ट भी इसका शेयर किया था, वो भी आप देख सकते हैं मेरी प्रोफाइल पे जाके। अगला काम जो हमें करना है मार्च के ख़त्म होने से पहले, वो है अपने जितनी भी सब्जियों के लिए या फलों के लिए या फूलों के लिए जो भी हमें उगाना है, उन सब के लिए हमें एक बहुत ही बढ़िया मिट्टी बनाकर तैयार करनी है। मिट्टी में आप खाद, कोकोपीट और मिट्टी और नीम खलीफ डालिए, बस इसका अच्छे से एक कॉम्बिनेशन बनाइए। सारे ग्रो बैग्स को भर लीजिए। ग्रो बैग को पहले भर के रखेंगे, पानी देंगे तो मिट्टी सेटल हो जाती है और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देती है। उसके बाद में जो सर्दियों की जितनी भी विंटर में आपने जो भी आपने फ़सल लगाई थी, जो भी क्रॉप्स लगाए थे, उन सबको निकाल कर अपना ग्रो बैग खाली कर लीजिए। क्योंकि होता क्या है कि लास्ट क्रॉप होती नहीं है और हम लालच में कि थोड़ा सा आ जाएगा, उसके चक्कर में अपने जितने भी गमले वगैरह होते हैं उन सबको भर भर के रखे हुए होते हैं, जिससे हमारी जो गर्मियों की सब्जियां हैं उनको लगाने में लेट हो जाती है। जैसे आप देख रहे हैं कि सीडलिंग तैयार है लेकिन ग्रो बैग खाली नहीं होते, जिसकी वजह से लेट हो जाता है। उसका अगला काम है ग्रो बैगों को कैसे भरें या गमलों को कैसे भरें। तो इसके लिए सिंपली आप सबसे नीचे ब्राउन वेस्ट डाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने मूंगफली और थोड़े से ब्राउन पेपर का यूज़ किया है, वो सब नीचे डाला है। उसके ऊपर एक लेयर मिट्टी डाली है। उसके ऊपर मैंने जितने भी मेरा थोड़ा सा किचन वेस्ट रखा हुआ होता है, छिलके वगैरह होते हैं, वो सब मैंने डाल दिए हैं। फिर उसके ऊपर सूखे पत्ते वगैरह वो सब डाले हैं। तो इस तरीके से अगर आप लेयर करके डालते हैं तो लगभग चौथाई से थोड़ा ज़्यादा मैं गमले को इसी तरीके से भरती हूँ और उसके बाद मैं मिट्टी की अच्छी से लेयरिंग करके उसको पूरा भर देती हूँ। तो इससे फ़ायदा क्या होता है, एक तो गमला आपका हल्का रहता है, मिट्टी कम आती है, दूसरा उससे जो बाद में खाद अच्छी बनती है। उसका अगला काम है कि ये सब करने के साथ-साथ हमें जो बीज हैं उनको बचा के रखना चाहिए, ताकि हम नेक्स्ट सीज़न में उनका यूज़ कर सकें। इसके अलावा जितने भी पौधों की सैपलिंग हमारे पास तैयार हो गई हैं, जितने भी प्लांट्स, जितने भी बीज हमने लगाए थे, उन सबको ट्रांसफ़र भी आप मार्च में कर लें तो बहुत ही बेहतर है, क्योंकि ज़्यादा बड़ी सैपलिंग को ट्रांसफ़र करेंगे तो मरने के चांसेस रहते हैं। और लास्ट एंड लीस्ट, फूलों के पौधे आपको ज़रूर लगाने हैं, चाहे आप बीज से लगाएँ, चाहे आप नर्सरी से ख़रीद के लगाएँ, क्योंकि अगर आप vegetablegardening कर रहे हैं तो, तो अगर आप फूल नहीं लगाते हैं तो आपको बहुत नुकसान हो सकता है, क्योंकि पॉलिनेशन नहीं होता है। अच्छे पॉलिनेशन के लिए हमेशा ज़रूरी है कि अपने garden में फूलों को भी उतनी ही जगह आप अच्छे से दें। तो ये कुछ काम थे जो कि मार्च ख़त्म होने से पहले आपको ज़रूर करने ले, कर लेने चाहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Happy gardening.